हरे कृष्णा। RichaAstrovision में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिर से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है कि भृगु पॉइंट, भृगु बिंदु क्या है और भृगु बिंदु के एनालिसिस से हम किस तरह से अपनी लाइफ के रियल पर्पस के बारे में जान सकते हैं, हमारी डेस्टिनी क्या है ये जान सकते हैं और हम इस जन्म में क्या करने वाले हैं ये भी जान सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, इस समय आप किसी भी फील्ड में कार्यरत हो सकते हैं, जैसे कि फाइनेंशियल सेक्टर या फिर कम्युनिकेशन सेक्टर या फिर मेडिकल फील्ड में, बिजनेस में या पॉलिटिक्स में। लेकिन ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं वही आपकी डेस्टिनी भी हो। तो देखिए, बहुत बार लोगों को एक ही क्षेत्र में लंबे समय तक काम करने के बाद ये एहसास होता है कि वो क्यों इतने वर्षों तक इसी क्षेत्र में काम करते रहे और सडनली उन्हें ये रियलाइज़ होता है कि उनका जो ऑब्सेशन है, उनका जो रुझान है वो तो किसी और ही चीज़ में है, उनका जो लाइफ का पैशन है वो तो कुछ और ही है, वो किसी और चीज़ के लिए बने हैं। तो अक्सर हम देखते हैं कि आईटी की फील्ड में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड में काम करने वाला या शिपिंग लाइन में काम करने का वाला कोई व्यक्ति जो है अचानक उसे जो है ऑकल्ट साइंसेस में इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है, वो उसमें रिसर्च करना शुरू करता है, स्टडी करना शुरू करता है और कुछ ही वर्षों में वो एक ग्रेट एस्ट्रोलॉजर बन जाता है। तो देखिए, ये जो एहसास है, इस एहसास के होने की कोई एज नहीं है। किसी भी व्यक्ति को ऐसा 29 की एज में भी हो सकता है और 59 की एज में भी हो सकता है, जब उसे अपनी लाइफ का जो है रियल पर्पस, जो अपनी एग्जिस्टेंस का रियल पर्पस जो है वो पता चले, उसे वो अपनी डेस्टिनी, उसकी डेस्टिनी क्या है इसके बारे में वो जान पाए। तो अब हम बहुत ही सिंपलेस्ट वे से ये समझने की कोशिश करेंगे कि भृगु पॉइंट जो है, भृगु बिंदु वो क्या है। तो देखिए, वैसे तो किसी भी अच्छे एस्ट्रोलॉजी सॉफ्टवेयर में जो भृगु पॉइंट है, जिसे कि बीपी भी बोलते हैं, तो वो ऑलरेडी कैलकुलेट कैलकुलेटेड होता ही है, लेकिन हम बहुत ही सिंपल वे से इसे जानने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, जो भृगु पॉइंट है वो राहु हमारे बर्थ चार्ट में डी वन में, लग्न चार्ट में आ, राहु और चंद्रमा के बीच में एक इमेजिनरी मिड पॉइंट है जिसे कि हम भृगु बिंदु के नाम से जानते हैं। तो अगर और भी सरल तरीके से इसे समझने की कोशिश करें तो हमें अपने बर्थ चार्ट में, लग्न चार्ट में हमें सबसे पहले राहु की प्लेसमेंट को देखना होगा कि राहु ग्रह जो है वो किस हाउस में प्लेस्ड है, और उसके बाद हमें चंद्रमा मून की प्लेसमेंट को देखना होगा कि चंद्रमा जो है वो किस हाउस में प्लेस्ड है। तो इसके बाद हमें राहु से चंद्रमा की तरफ एंटी क्लॉकवाइज डिग्रीज को कैलकुलेट करना है और राहु से चंद्रमा इन दोनों के बीच में जो मिड पॉइंट आएगा वही जो है हमारा जो है भृगु पॉइंट माना जाएगा। तो एक बार जब हमने जान लिया कि भृगु पॉइंट कहाँ पर है तो इसके बाद हमें हाउस चेक करना होगा कि जो भृगु पॉइंट है वो किस हाउस में आ रहा है, और उसके बाद जो है हमें राशि को भी देखना होगा कि उस हाउस में साइन कौन सा है। तो उसके बाद हमें भृगु पॉइंट का जो है नक्षत्र देखना होगा कि वो किस डिग्री में है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन निकालने के बाद हमें इस इन्फॉर्मेशन का बहुत गहराई से एनालिसिस करना होगा ये जानने के लिए कि उस व्यक्ति का जो है रियल पर्पस ऑफ एग्जिस्टेंस क्या है, उसकी डेस्टिनी क्या है, वो इस जन्म में क्या करने वाला है। तो मान लीजिए हमारे पास जेमिनाई लगन का एक बर्थ चार्ट है और उसमें जो राहु ग्रह है वो सेवन्थ हाउस में प्लेस्ड है और जो चंद्रमा है वो इलेवेंथ हाउस में प्लेस्ड है। तो इस स्थिति में जो मिड पॉइंट होगा राहु और चंद्रमा के बीच में जो इमेजिनरी मिड पॉइंट होगा वो आएगा नाइन्थ हाउस में शतभिषा नक्षत्र में। तो इसका हमारे लिए क्या अर्थ है? तो देखिए, इसका एक सीधा सा मतलब ये है कि जो भी व्यक्ति है उसकी जो डेस्टिनी है वो स्पिरिचुअलिटी और हायर लर्निंग से जो है संबंधित रहेगी और हीलिंग से भी संबंधित रहेगी, क्योंकि जो नाइन्थ हाउस है वो हायर लर्निंग और स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है, जबकि जो शतभिषा नक्षत्र है वो हीलिंग के बारे में हमें बताता है। तो इस तरह से उस व्यक्ति की जो डेस्टिनी है वो स्पिरिचुअलिटी, हायर लर्निंग और हीलिंग के इर्द गिर्द ही रहेगी। तो अब हम जानेंगे कि भृगु पॉइंट के एनालिसिस से हम क्या-क्या जान सकते हैं। देखिए, वैसे तो ये सब एक शॉर्ट वीडियो में बता पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि भृगु पॉइंट के एनालिसिस से हम इतना कुछ जान सकते हैं कि उसके ऊपर एक पूरी किताब लिखी जा सके।
तो देखिए, हमारे बर्थ चार्ट में जो भृगु पॉइंट है वहाँ पर हमारी पास्ट लाइफ का मैक्सिमम पेंडिंग कर्मा जो है वो स्टोर्ड रहता है और उस पेंडिंग कर्मा का जो आउटकम है वो पॉजिटिव रहेगा हमारे जीवन में या नेगेटिव रहेगा, ये भी हम जान सकते हैं उस हाउस के सर्वाष्टक वर्गा के एनालिसिस से जहाँ पर कि भृगु पॉइंट है। तो मान लीजिए भृगु पॉइंट जिस हाउस में है उस हाउस का जो सर्वाष्टक वर्गा का जो स्कोर है वो अगर थर्टी से ऊपर है तो उस स्थिति में जो है जो आउटकम है वो पॉजिटिव रहने की संभावना है। लेकिन इसके विपरीत अगर भृगु पॉइंट जिस हाउस में है उस हाउस का जो सर्वाष्टक वर्गा का स्कोर है वो 25 से जितना नीचे है उसका जो पेंडिंग कर्मा का जो आउटकम है वो उतना ही नेगेटिव रहने की संभावना है। तो इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि जिस हाउस में भृगु पॉइंट है वो हाउस भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि उस हाउस से संबंधित कारक तत्वों और उस हाउस से संबंधित व्यक्तियों के इर्द गिर्द ही हमारी हमारा जो जीवन है वो उसके इर्द गिर्द ही रहने वाला है। तो मान लीजिए किसी व्यक्ति का जो भृगु पॉइंट है वो सेवन्थ हाउस में आ रहा है, तो उस स्थिति में उस व्यक्ति की जो डेस्टिनी है वो बिजनेस और पार्टनरशिप से ही संबंधित रहने वाली है। और क्योंकि जो सेवन्थ हाउस है वो विवाह का भी माना जाता है, तो उस व्यक्ति का पार्टनर जो है वो भी उसके बिजनेस या पार्टनरशिप में जो है वो इन्वॉल्व रह सकता है। तो इसके साथ ही अगर हमारे बर्थ चार्ट में जो भृगु पॉइंट है अगर वो केंद्र के हाउसेस में आए, यानी कि फर्स्ट, फोर्थ, सेवन्थ या टेंथ हाउस में अगर आए, तो इस स्थिति में व्यक्ति ये इंडिकेट करता है उस उस व्यक्ति की लाइफ में अर्ली सक्सेस को, अगर दूसरे ग्रह भी सपोर्ट करते हों तो। तो इसके साथ ही अगर जो भृगु पॉइंट है वो त्रिकोण के हाउसेस में आए, यानी कि एक, पाँच या नौ नंबर के हाउसेस में आए, तो इस स्थिति में इतना तय है कि व्यक्ति जो है वो अपनी डेस्टिनी को अचीव करेगा हायर लर्निंग और स्पिरिचुअलिटी के थ्रू। और इसके साथ ही अगर जो भृगु पॉइंट है वो दुष्टाना हाउसेस में आए, छः, आठ, बारह के हाउसेस में आए, तो इस स्थिति में इतना तय है कि व्यक्ति की जो डे टू डे लाइफ है उसमें बहुत संघर्ष से व्यक्ति जो है अपनी डेस्टिनी को अचीव कर पाएगा।
तो इसके साथ ही हमें ये भी देखना होगा कि जिस हाउस में भृगु पॉइंट है उस हाउस के ऊपर कितने शुभ या अशुभ ग्रहों की दृष्टियां हैं और उस हाउस का जो स्वामी है, उस हाउस का जो लॉर्ड है, वो हमारे बर्थ चार्ट में कहाँ पर प्लेस्ड है। और इसके साथ ही भृगु पॉइंट की एग्जैक्ट डिग्री के ऊपर से अलग-अलग ग्रहों का जो गोचर है, अलग-अलग ग्रहों का जो ट्रांजिट है, वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। तो देखिए, जब भी भृगु पॉइंट की एग्जैक्ट डिग्री के ऊपर से किसी शुभ ग्रह का ट्रांजिट होगा, किसी शुभ ग्रह का गोचर होगा, तो उस समय जो है हमारी लाइफ में पॉजिटिव इवेंट्स होने की जो है संभावना बनती है। लेकिन इसके विपरीत जो है, अगर भृगु पॉइंट की एग्जैक्ट डिग्री के ऊपर से किसी मैलेफिक ग्रह का ट्रांजिट हो या फिर किसी मारक ग्रह का जो ट्रांजिट हो, तो उस स्थिति में जो है हमारे जीवन में नेगेटिव घटनाएं जो हैं वो हो सकती हैं। तो रेट्रोग्रेड प्लैनेट्स का ट्रांजिट भी भृगु पॉइंट के ऊपर से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। तो मान लीजिए किसी व्यक्ति का जो भृगु पॉइंट है वो फिफ्थ हाउस में है, जो कि लव रोमांस के बारे में हमें बताता है, क्रिएटिविटी के बारे में बताता है। तो अगर फिफ्थ हाउस में किसी व्यक्ति का भृगु पॉइंट है और उसके ऊपर से रेट्रोग्रेड वीनस का ट्रांजिट अगर हो रहा हो, तो उस स्थिति में बहुत ज़्यादा संभावना बनती है कि व्यक्ति का जो है कोई पुराना रिलेशनशिप जो है वो फिर से रिवाइव हो जाए। तो इस तरह से भृगु पॉइंट के बहुत गहराई से एनालिसिस से हम किसी भी व्यक्ति की डेस्टिनी के बारे में, वो अपने जीवन में क्या करने वाला है, इसके बारे में हम बहुत कुछ जान सकते हैं। तो ये था मेरा छोटा सा एनालिसिस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्ण।